मदर्सा जामिय असलामिय नूर उलूम बर खेडी मेवाती में कराई रागु बर काजी आमिल मुहम्मद अनीज रहमानी साहब ने ईद की नमाज अला कराई काजी साहब ने रमजान के रोज़ी और तरावी और अबादतों के कुबूल होने की दुआ की काजी साहब ने मुस्मिम भाईयों से अपीर की है कि हमारे बतानी भाईयों के साथ अच्छे व्यवहार होने चाहिए हम सब की एक तादेश और मजबूत करती है और सभी से कहा कि जिस तरह रमजान के महीने में नमाज की पावंदी कर रहे थे इसी तरह 11 महीनों में भी नमाज की पावंदी करे और अपने बच्चों को सच्छा दिलाए हमारे नभी साहब का परमान है हमसे जो भी बड़ा है चाहिए किसी भी मजब से तालूब रखता हो हमें उसका समान करना चाहिए उसके इज़द करनी चाहिए और हमको छोटे सी मौहबत करना चाहिए और हमारे पलूसी जो भी उनके साथ हमारे मामलात बहुत अच्छे होना चाहिए आखिर में पूर्व काविनिट मंतरी महराज कुमर जयबर्धन सिंग विधायक जी बाबा साहब इदगाह पर ताश्री रूर्लूम में इद की नमाब अजा की गई और इसे यही पेगाम दिया गया कि एद की खुशियों में तमाम हमारे देश्वासी शामिल हों। तरक्यता फर्माएं और हमारे मुलकों के बॉर्डर पर जो सेना लगी हुई है और हमारा पिर्शासन जिस तरह से भी मुलकों के जो भी सरकारी करमचारी हैं जिस तरह से जो भी मुलकों के लोगों की खित्मत कर रहा हैं उन सब की चारों सब तरफ से रिफाज़त की जाए माल कुमें गंगा जमनी तैजीब रहे हमारा मुलक को खूब तरफ की करें एक दूसरों के मजब का ख्याल लगा जाए एक दूसरों का सम्मान किया जाए अपडेट मीडिया के लिए रागुपर से इद्रीस मनसूरी के